हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो यहाँ पर नेक्स्ट टेस्ट मुकाबला खेला जाएगा, दूसरा टेस्ट मुकाबला न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश के बीच में। तो इस मैच को हम कवर अप करेंगे और देखेंगे क्या बनेगी Dream11 Vision11 की Team, क्या है प्लेयर्स के स्टैट्स, क्या है पिच की कंडीशन। तो हर एक चीज़ हम यहाँ पे डिटेल में देखने वाले हैं, प्लेयर बैटल से लेके प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स तक हर एक चीज़ को डिटेल में देखेंगे और फिर लास्ट में जो आपको बेस्ट सूटेबल प्लेयर्स होंगे वो आपके इलेवन प्लेयर्स की Team में दिलाएंगे और कप्तानी वाइस कप्तानी भी आ, सोच समझ कर देंगे। उसके लिए स्टैट्स का सहारा लेंगे, सीधी सी बात है, स्टैट्स के बेसिस पे ही कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दी जाएगी। तो वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखिएगा, छोटा सा वीडियो रहेगा, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहेगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपको और कहीं कुछ रिसर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारी रिसर्च मैं कर चुका हूँ, सिर्फ और सिर्फ आपको वीडियो को लगकर देखना है, दस पंद्रह मिनट के अंदर वीडियो खत्म हो जाएगा। सो गाइस, जल्दी से बात करते हैं इस मैच की। न्यूजीलैंड बांग्लादेश का मैच है, फेवरेट जो है वो न्यूजीलैंड की Team रहेगी, भले पिछला मुकाबला बांग्लादेश जीत गई हो बट न्यूजीलैंड की Team ही फेवरेट रहेगी। हम बात करें अगर वेन्यू की तो ये जो मैच है ये खेला जाएगा हेगली ओवल क्राइस्टचर्च में, जहां पे आपको बता दूं क्या कुछ कंडीशंस बनती हैं। सबसे पहले आखिरी कुछ मैचेस अगर हम यहाँ पे देखें, लास्ट चार पांच मैचेस जो खेले गए उसमें स्कोरिंग कितनी हुई है, 297, 186, 659 इस टाइप की स्कोरिंग हुई है जो आखिरी टेस्ट मुकाबला यहाँ पे खेला गया था। और ये खेला गया था एक साल पहले जनवरी टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन में न्यूजीलैंड वर्सेस पाकिस्तान के बीच में। अच्छा, अब यहाँ पे एडवांटेज न्यूजीलैंड के पास है क्योंकि होम कंडीशंस न्यूजीलैंड की हैं और यहाँ पे ज़्यादातर मैचेस जो है वो न्यूजीलैंड ने खेले हुए हैं। बांग्लादेश का एक मैच यहाँ पे हुआ था जो कि कैंसिल हो गया था, तो बांग्लादेश के पास एक्सपीरियंस इस वेन्यू का नहीं है जितना न्यूजीलैंड के पास वेन्यू का एक्सपीरियंस रहने वाला है, तो इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें एवरेज स्कोरिंग की तो तीन सौ के आसपास की एवरेज स्कोरिंग अभी रिसेंट टाइम में चल रही है, तो ये एक्सपेक्टेड है। इसके बाद हम बात करें किन प्लस ने यहाँ पे परफॉर्मेंस अच्छी करी है तो उसमें टॉम लेथम है, पंद्रह मैचेस खेले हैं, चौदह बार आउट हुए, तैंतालीस का बैटिंग एवरेज होल्ड करते हैं। पंद्रह मैचेस यानी कि पंद्रह इनिंग्स, यानी कि मैच होंगे तकरीबन साढ़े सात। तो इस टाइप से आप थोड़ा सा देख लीजिएगा, ये इनिंग्स वाइज मैंने परफॉर्मेंस लिखा हुआ है, लिखा नहीं हुआ है, दिखा रहा हूं आपको। इसके बाद हेनरी निकलस हैं, ग्यारह मैच में ग्यारह इनिंग्स में फोर एट्टी नाइन रन है और इनका फिफ्टी फोर का बैटिंग एवरेज, इनका भी काफी बढ़िया बैटिंग एवरेज बनता है क्योंकि ये आउट थोड़ा सा कम हुए हैं, नौ बार आउट हुए, दो बार not out रहे। इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं रॉस टेलर जिनका ये आखिरी मुकाबला है, ग्यारह इनिंग्स में इन्होंने नौ बार not out रह के सत्ताईस का बैटिंग एवरेज कैरी करा, इस वेन्यू के हिसाब से थोड़ा सा कम है। इस टाइप से आप थोड़ा सा लुकआउट कर लीजिएगा। बॉलर्स की बात करें तो बॉलर्स में ट्रेंट बोल्ट ने सोलह इनिंग में अड़तालीस विकेट निकाली हैं, तकरीबन कह सकते हैं हर इनिंग तीन विकेट लेके जाते हैं, यानी एक मैच में इनको छह विकेट इस वेन्यू पे निकालनी चाहिए। आपको बता दूं क्राइस्टचर्च में होता क्या है, पेसर्स को ज़्यादा एडवांटेज होता है, बॉल को अच्छा मूवमेंट मिलता है, वेन्यू पे आप देखेंगे पिच पे ग्रास भी अच्छी खासी होती है, तो पेसर्स और तेज गेंदबाज जो हैं ये, यानी पेसर्स ही जो तेज गेंदबाज हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, स्पिनर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, ध्यान रखिएगा। टर्न वगैरह ज़्यादा यहाँ पे नहीं मिलता, बल्कि बिल्कुल नहीं मिलता है, तो जो स्पिन बॉलर थे उनको उतनी मदद वेन्यू से नहीं होगी, वो अपनी सिर्फ स्किल्स पे डिपेंड करेंगे और पेसर्स को अपनी स्किल्स की भी मदद मिलेगी और वेन्यू की भी मदद मिलेगी। तो पेसर्स के रिकॉर्ड देख लीजिए, साउदी ने भी 16 इनिंग में 39 विकेटें निकाली हैं, वैगनर ने 14 इनिंग में 25 विकेटें निकाली हैं और जेमिसन ने 4 इनिंग में 16 विकेटें निकाली। ये पर इनिंग 4 विकेट निकालता है इस वेन्यू पे और एक मैच में तकरीबन 7 से 8 विकेटें लेके जाता है। तो इसका रिकॉर्ड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस टाइप से आप थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिएगा। इसके बाद हम बात करते हैं, जैसे मैं आपको बता रहा था पेसर्स यहाँ पे बहुत अच्छा करते हैं, तो देखा गया है पेसर्स ही यहाँ पे सबसे ज़्यादा विकेटें लेके जाते हैं। जो लेग ब्रेक बॉलर्स होते हैं, ऑफ ब्रेक बॉलर्स होते हैं, उनको बहुत कम विकेटें मिलती हैं। तो स्पिन डिपार्टमेंट थोड़ा सा कमज़ोर है, यहाँ पे पेस डिपार्टमेंट थोड़ा सा मजबूत रहेगा। तो कोशिश कीजिए अपनी टीम में पेसर्स ज़रूर पिक करें और खास करके न्यूजीलैंड के पेसर्स को पिक करें, क्योंकि उनकी होम कंडीशन है और बांग्लादेश के आप देखें अगर तो वो डेड पिचेस पर खेलना ज़्यादा पसंद करते हैं और स्पिन प्लेयर्स पर ज़्यादा जो है डिपेंडेंट रहते हैं। ये पेस डिपार्टमेंट को ज़्यादा हेल्प मिलेगा, यानी कि सीधी बात है न्यूजीलैंड की टीम ओवर पावर करेगी। अगर हम बात करें यहाँ पे किस टाइप के बैट, कौन सी बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड टीमें जीतती हैं, तो बैटिंग फर्स्ट में यहाँ पे 25% मुकाबले ही टीमों ने जीते हैं। वहीं बैटिंग सेकंड में 62% मैचेस को विन कर रखा है, ड्रॉ हुए हैं 12.5% मैचेस। तो यहाँ पे जो भी टीम सेकंड बैटिंग करती है वो थोड़ा सा एडवांटेज में होती है, क्योंकि शुरुआत में वही मैं आपको बता रहा हूँ मूवमेंट वगैरह बहुत ज़्यादा मिलता है और अगर न्यूजीलैंड कहीं बॉलिंग कर दी तो बांग्लादेश बहुत जल्दी आउट हो सकती है। इसके बाद हम बात करते हैं, ये मैंने आपको सारी चीज़ें बता दी हैं, इसके बाद हम थोड़ा और डिटेल में देख लेते हैं। सो गाइस यहाँ पे शुरुआत करेंगे टीम रिकॉर्ड्स एस क्राइस्टचर्च। अच्छा आपको बता दूं यहाँ पे न्यूजीलैंड ने जो है वो 9 मैचेस खेले हैं, इनकी टीम ने 9 मैचेस खेले हैं और 6 जीती है, तो सक्सेस रेट न्यूजीलैंड का बहुत अच्छा है। बांग्लादेश की वही हम बात करें तो एक मैच खेला है वो भी कैंसिल हो गया था, तो बांग्लादेश के पास एक्सपीरियंस नहीं है इस वेन्यू पे खेलने का। वहीं न्यूजीलैंड के पास 9 मैचेस का एक्सपीरियंस है, इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखेंगे और जिसमें से इन्होंने सक्सेस भी अच्छी खासी पा रखी है। टोटल मैचेस इस वेन्यू पे जो खेले गए वो खेले गए हैं 8 मुकाबले, 2 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट ने, 5 जीते हैं बैटिंग सेकंड ने और एक मैच ड्रॉ हुआ है। देखिए फर्स्ट इनिंग का यहाँ पे स्कोर आमतौर पे 282 का एवरेज स्कोर यहाँ पे बनता है, सेकंड इनिंग में थर्टी थ्री हंड्रेड नाइन है, थर्ड में 309 है, फोर्थ में 164 है। तो आप देखेंगे सेकंड और थर्ड इनिंग में अच्छा खासा स्कोर बनता है, फर्स्ट इनिंग में ठीक ठाक बनता है, फोर्थ इनिंग तक उतना स्कोर नहीं बनता है। हाईएस्ट टोटल यहाँ पे जो रिकॉर्ड हुआ है वो 659 बना है, जो कि न्यूजीलैंड ने बनाया था पाकिस्तान के खिलाफ। और इसके अलावा लोएस्ट टोटल रिकॉर्ड जो हुआ है वो है श्रीलंका वर्सेज न्यूजीलैंड का 104। हाईएस्ट स्कोर जो यहाँ पे चेज हुआ है वो है 201, ऑस्ट्रेलिया ने जो न्यूजीलैंड के खिलाफ बनाया था। और हाईएस्ट लोएस्ट स्कोर जो डिफेंड हुआ है वो 236 का है, जो श्रीलंका ने न्यूजीलैंड के खिलाफ किया था। लास्ट मैच इस वेन्यू पे जो खेले गए मैंने अभी आपको दिखाए थे वही सेम मैचेस हैं, जिसमें आप देखेंगे most of the matches New Zealand ने खेल रखे हैं और एक जो बांग्लादेश वाला मैच था वो तो कैंसिल हो गया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूजीलैंड ने काफ़ी मैचेस को यहाँ पे खेला भी है और विन भी कर रखा है इसी वेन्यू पे। इसके बाद हम बात करते हैं टेस्ट रैंकिंग क्या चल रही है टीमों की, न्यूजीलैंड की टीम और बांग्लादेश की टीम। देखिए यहाँ पे 25 मैच 19 मैच, यहाँ पे दोनों टीमों ने जो मैचेस खेले और रेटिंग आप देख सकते हैं न्यूजीलैंड की कितनी ज़्यादा है, पॉइंट्स भी न्यूजीलैंड के बहुत ज़्यादा हैं और पोजीशन सेकंड है, सेकंड यहाँ पे टेस्ट रैंकिंग है न्यूजीलैंड की और वहीं नाइन्थ रैंकिंग है बांग्लादेश टीम की। तो यहाँ पे न्यूजीलैंड वैसे भी आपको दिखेगी ओवरऑल टेस्ट टीम बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे हम बात करें मैचेस प्लेड, सोलह मैचेस खेले गए, न्यूजीलैंड ने बारह जीते, बांग्लादेश ने मात्र एक जीता है और ड्रॉ तीन हुए हैं। लास्ट पाँच हेड टू हेड मुकाबले अगर देखें न्यूजीलैंड बांग्लादेश के बीच में जो खेले गए तो उसमें आप पाएंगे ज़्यादातर मैचेस आपको पता ही है न्यूजीलैंड ने जीते, बस लास्ट मैच जो है वो बांग्लादेश आठ विकेट से जीत गई थी। अगर आप उसके पहले परफॉर्मेंसेस देखें तो बांग्लादेश वन साइडेड हर मैच को हारी है, इस चीज़ का आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। और ये हेड टू हेड मैच का आप चाहें तो थोड़ा सा स्क्रीनशॉट ले लें, बाद में और डिटेल में देख लीजिएगा। रिसेंट फॉर्म अगर हम बात करें तो न्यूजीलैंड की टीम ने अभी तक जो आखिरी पांच मुकाबले खेले हैं टेस्ट के, उसमें एक जीता है, दो ड्रॉ हुए हैं। वहीं बांग्लादेश ने दो जीते हैं और तीन इनके इन्होंने मैचेस हारे हैं बांग्लादेश ने। हालांकि न्यूजीलैंड के सामने इनका जीतना बहुत ही नामुमकिन जैसा है, पिछला मैच जरूर जीत गए बट हर मैच नहीं जीत पाएंगे। न्यूजीलैंड मेड स्कोर अगेंस्ट, देखिए आखिरी पांच मुकाबले न्यूजीलैंड के किन किन टीमों के खिलाफ कितना कितना स्कोर करा है वो देख लीजिए। तो यहाँ पे आखिरी मुकाबला इन्होंने खेला था जनवरी 2021 में बांग्लादेश के खिलाफ ही, जिसमें 328 पे 10 और 169 पे 10 थे। बैटिंग फर्स्ट इन्होंने उस मैच में करी थी, यहाँ पे हारे हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया, ये इनका परफॉर्मेंस है। सॉरी यहाँ पे मैं लिखना भूल गया, टू टू थाउजेंड ट्वेंटी टू है ये, ट्वेंटी वन नहीं है, तो इसको थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिए। सो गाइस इसको मैंने करेक्ट कर दिया। ये आखिरी मुकाबला ही सिर्फ न्यूजीलैंड हारी है, उसके पहले आप देख सकते हैं बांग्लादेश से ये कभी नहीं हारे थे। और हाँ, इंडिया से ये एक मैच जब खेले थे तब भी हारे थे, इंडिया ने भी अपन अपन ने भी इनको हराया हुआ है। साथ ही साथ एक मैच इनका जो इंडिया से वो ड्रॉ भी हुआ हुआ है। आखिरी जो कुछ पांच मैचेस अगर इनको उठा के देखेंगे तो समझ में आपको आ जाएगा, इंडिया से एक मैच ये जीते भी हैं और इंग्लैंड से एक मैच इनका ड्रॉ भी हुआ है। तो ये इनके आखिरी पांच मुकाबले हैं न्यूजीलैंड के ऑल टीम्स के खिलाफ। बांग्लादेश के देखिए ऑल टीम्स के खिलाफ क्या परफॉर्मेंस है, तो लास्ट मैच तो आपको पता है वही है न्यूजीलैंड वाला जो इन्होंने जीत लिया था बैटिंग सेकंड करके। इसके बाद एक मुकाबला यहाँ पे पाकिस्तान के खिलाफ इन्होंने खेला था जिसको ये हार गए थे। ये पाकिस्तान के खिलाफ एक और मैच भी हारे हैं, जिम्बाब्वे के खिलाफ एक मैच जीते हैं और श्रीलंका के खिलाफ एक मैच हारे हैं। इसके बाद बात करते हैं प्लेयर बैटल की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होने वाला है और लगभग हर वीडियो में आपको मिलने वाला है। बस आपका रिस्पांस अच्छा मिलना चाहिए, आपको वीडियो पे लाइक्स करने हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना है, क्योंकि ये बहुत ही काम की चीज़ होती है और यही चीज़ें आपको मैच में बाद में दिखाई पड़ती हैं और इसी के बेसिस पे फिर पॉइंट आते हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या है प्लेयर बैटल जो आपके लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट होंगे। न्यूजीलैंड के वो बैट्समैन जो बांग्लादेश के बॉलर्स के खिलाफ थोड़ा सा परेशान होते हैं, उन पर डिस्कशन करें तो यहाँ पे हैं सबसे पहले शाकिब अल हसन रॉस टेलर को काफ़ी परेशान करते हैं, देख सकते हैं 164 इनिंग्स में 86 रन बना के एक बार आउट हैं, हालांकि कोई बहुत ज़्यादा परेशान नहीं कर पाए। मेहदी हसन की बात करें निकलस के खिलाफ देखिए एक सौ इक्यावन बॉल में 80 रन है और दो बार इनकी विकेटें निकाली हैं। यहाँ पे तस्किन अहमद ने लेथम की दो बार विकेटें निकाली हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे इबादत हुसैन ने रॉस टेलर विलियम की पिछले ही मैच में विकेटें निकाली थी, वही थोड़ा सा स्टैट है ये यहाँ पे देख सकते हैं। बाकी आप देखिए बांग्लादेश के मैक्सिमम प्लेयर जो हैं वो उतनी विकेटें ले नहीं पाते हैं। वहीं अगर हम बात करें बांग्लादेश वर्सेस न्यूजीलैंड के बॉलर्स की, तो यहाँ पे आप पाएंगे बहुत ही अच्छे रिकॉर्ड्स हैं, जिसमें मेहदी हसन का देखिए वैगनर ने चार बार विकेट निकाला है 67 बॉल्स में। वहीं वैगनर ने लिटन दास का भी दो बार विकेट निकाला है, टिम साउदी ने तीन बार विकेट निकाला है शाकिब अल हसन का, यहाँ पे दो बार विकेट बोल्ट ने रहीम का निकाला है, तीन बार विकेट बोल्ट ने मोमिनुल हक का निकाला है और यहाँ पे वैगनर ने भी तीन बार विकेट निकाला है मोमिनुल हक का। तो आप देखिए मैनुअल मोमिनुल हक को कितना ज़्यादा थ्रेट है, वैगनर से भी दिक्कत है, बोल्ट से भी दिक्कत है। इस टाइप से आप तो अगर थोड़ा सा देखेंगे तो बहुत हद तक आप अच्छी टीम बना पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा समझ में आ रहा है कौन से वो बॉलर्स हैं न्यूजीलैंड के जो डोमिनेट कर रहे हैं, ये यहाँ से आप थोड़ा सा लुकआउट कर लें तो आपके लिए बेटर रहेगा। सेम टू सेम चीज़ आप यहाँ भी देख लीजिएगा ध्यान से, चाहे तो स्क्रीनशॉट भी लेते जाइए, बाकी वीडियो को भी पॉज करके कहीं भी देख सकते हैं। यहाँ पे ये कुछ प्लेयर्स हैं जैसे मेहदी हसन है, तस्कीन अहमद है, ये लोग भी निकलस और लेथम के विकेटें लेके जा रहे हैं, तो ये भी थोड़ा सा आप देख लीजिएगा। टेस्ट मैच है तो इसमें ज़्यादा मैटर करेगा नहीं कि कितने बॉल पे कितने रन है, तो थोड़ा सा बस आप देख लीजिए किसने कितने विकेट निकाले हैं। कोई बहुत फ्रिक्वेंटली विकेट निकालता है, जैसे कि आप देख रहे हैं वैगनर वर्सेस मेहदी हसन, ये चार बार विकेट ले गया, तो यहाँ पे कुछ कुछ प्लेयर बैटल रहती है। अब बात करते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस की। न्यूजीलैंड की तरफ से टॉम लेथम कैप्टन है, ओपन करेंगे Will young के साथ, जिसमें आपने आपने देखा पिछले मैच में लेथम जो थे दोनों इनिंग्स में कुछ खास नहीं कर पाए, बट ये बहुत बढ़िया प्लेयर माने जाते हैं न्यूजीलैंड की टीम के, तो आप इनको अभी भी बैक कर सकते हैं। देख सकते हैं आखिरी मुकाबला खराब है इनका, उसके पहले भी एक मैच खराब था बट उसके पहले ठीक ठाक खेल रहे थे, और अपोजिशन टीम के खिलाफ कभी भी बड़ा स्कोर ये लगा सकते हैं। तो मैं लेथम पे को फिर, फिर, फिर से भरोसा करूंगा और आपको यही बोलूंगा इनको टीम में जरूर पिक कीजिएगा। Will young इनके साथ ओपन करेंगे, अच्छे फॉर्म में है, आखिरी मैच में दो अर्धशतक लगाए, उसके पहले परफॉर्मेंस ठीक ठाक चल रही थी, तो ये भी आपकी टीम में होने चाहिए। कॉनवे तो बिल्कुल अलग ही टैलेंट है यार, कोई भी फॉर्मेट खिला लीजिए, ये बहुत ही बढ़िया फॉर्म में चलते हैं और इनकी बैटिंग स्किल्स बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। पिछले मैच में शतक लगाया, देखिए कितने कम मैचेस खेले टेस्ट क्रिकेट, सिर्फ चार मैच खेले हैं। लास्ट मैच में शतक लगाया, उसके पहले वाले मैच में अर्धशतक है, उसके पहले वाले मैच में अर्धशतक है, उसके पहले वाले मैच में दोहरा शतक है, अपने डेब्यू पे ही दो सौ लगा दिया था। तो ऐसे प्लेयर को कभी नहीं छोड़ते, इवन इनको कप्तान वाइस कप्तान बनाते हैं। जो लोग डेवन कॉनवे को फॉलो करते हैं वो जानते हैं कि ये किसी भी फॉर्मेट में प्लेयर खेले, इसकी स्किल्स इतनी ज़्यादा बढ़िया है बैटिंग में कि ये रन्स बहुत ज़्यादा बनाता है, तो ये आपके लिए मस्ट है और कप्तानी वाइस कप्तानी का बहुत बढ़िया ऑप्शन है। फिर आते हैं रॉस टेलर, जो अपना आखिरी मुकाबला खेल रहे टेस्ट क्रिकेट का। लास्ट मैच में इकतीस चालीस, उसके पहले छः एक, दो ग्यारह, सैंतालीस ग्यारह, शून्य अस्सी। बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है टेस्ट क्रिकेट के, क्योंकि इनका भी टाइम हो चुका है। एक टाइम था जब ये बहुत बढ़िया खेला करते थे, अभी भी खेलते हैं, बट वही है कि एक टाइम होता है कि फिर प्लेयर को रिटायरमेंट लेना पड़ता है, कुछ फॉर्म की वजह से भी और कुछ हेल्थ इश्यूज की वजह से भी। यहाँ पे रिसेंट परफॉर्मेंस अगर आप देखें अपोजिशन टीम के खिलाफ तो वो बहुत इनका बढ़िया है। आखिरी मैच में भी टोटल सत्तर इकहत्तर रन लगाए टोटल दोनों इनिंग्स के मिला के। उसके पहले वाले मैच में एक बार दो सौ भी लगाया था। तो बांग्लादेश को हमेशा इनसे थ्रेट रहता है, क्योंकि जो प्लेयर एक बार दो सौ लगा चुका है इस टीम के खिलाफ वो फिर से भी ऐसा कर सकता है और इनका फेयरवेल मैच होगा तो कुछ भी पॉसिबल है। इसके बाद बात करते हैं हेनरी निकलस की।
आखिरी मैच में एक इनिंग में पिचहत्तर, एक में जीरो रहा। उसके पहले परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है। हालांकि हेड टू हेड रिकॉर्ड इनके बहुत अच्छे हैं, जिस भी मैच में खेलते हैं कम से कम अर्धशतक तो बनाते ही हैं, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट तो है। थोड़ा सा नीचे बैट जरूर करने आएंगे, बट काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। टॉम ब्लंडल का बिल्कुल रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, इनको तो आप सीधा सीधा छोड़ सकते हैं, क्योंकि देख सकते हैं हर इनिंग में फ्लॉप ही जाते हैं मैक्सिमम टाइम, और अपोजिशन टीम के खिलाफ भी कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। तो टेस्ट क्रिकेट में इनका आप कह सकते हैं उतना बल्ला नहीं चलता है। इसके बाद आते हैं रचिन रविंद्रा, जो थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं और बैटिंग कर सकते हैं, बट टेस्ट क्रिकेट में ये भी अभी फिट नहीं बैठ रहे, पिछले तीन मैचेस में कोई बड़ी इनिंग्स नहीं है और साथ ही साथ बॉलिंग में भी कोई बहुत इंपैक्टफुल परफॉर्मेंसेज नहीं है, तो इनको भी छोड़ा जा सकता है। फिर आते हैं इनके तेज गेंदबाज, जिनके हिसाब से ये वेन्यू है, जिसमें Kyle Jamieson, Tim Southee, Neil Wagner और ट्रेंट बोल्ट आते हैं। अब तीनों को अगर आप कंपेयर करें तो सबसे पहले तो आप कैरियर स्टैट देख लेना कि 11 मैच में 22 इनिंग में इसने चौवन विकेट निकाली हैं काइल जेमिसन ने। ऐसी टिम साउदी ने 82 मैचेस में 154 बार बॉलिंग करी है और 325 विकेट निकाली है। यहाँ से आपको एक्सपीरियंस भी समझ में आ जाएगा। वैगनर 55 मैच में 104 बार इन्होंने बॉलिंग करी है और 232 विकेटें निकाली हैं। चौहत्तर मैच में 141 बार बॉलिंग करके 296 विकेटें ट्रेंट बोल्ट ने निकाली हैं। इस टाइप से कैरियर स्टैट देख लो। फिर इनका रिसेंट परफॉर्मेंस क्या चल रहा है टेस्ट क्रिकेट में वो देख लो। ऑल टीम्स के खिलाफ जो परफॉर्मेंस है, ऑल जो लिखा हुआ है, यानी कि सारी टीमों के खिलाफ इन्होंने कैसा परफॉर्म किया है, इंक्लूडिंग सामने वाली टीम। बट अगर आपको स्पेसिफल स्पेसिफिकली सामने वाली टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस देखना है, बांग्लादेश के खिलाफ ही आपको जानना है काइल कैसा खेलते हैं, तो ये देख लीजिए अपोजिशन रिकॉर्ड। ये हैं सारे अपोजिशन रिकॉर्ड जो आपको देखने हैं कि ये प्लेयर बांग्लादेश के खिलाफ जब खेलेगा तो कैसा खेलता है, आखिरी कुछ मैचेस के कैसे रहे। रिसेंट ओल्डेस्ट रिकॉर्ड लिखे हुए हैं, तो सबसे ताज़ा रिकॉर्ड सबसे आगे, और जैसे जैसे आप पीछे जाएंगे आपको पुराना रिकॉर्ड मिलता जाएगा। तो यहाँ पे देखने पे समझ में आता है कि बोल्ट बहुत अच्छा खेलते हैं बांग्लादेश के खिलाफ, साथ ही साथ वैगनर बहुत अच्छा खेलते हैं, और इसके अलावा सऊदी का रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। जेमिसन का भी बस शुरुआत है तो ये भी अच्छा ही करते हैं, वेन्यू रिकॉर्ड तो इनका भी अच्छा है। तो चारों ही ऐसे बॉलर हैं जिनको आप छोड़ नहीं सकते, ये तो आप समझ गए होंगे, तो चारों को ही पिक कर लो। इसके बाद बात करते हैं बेंच में, इनके पास मैट हेनरी हैं, इवन एक और अच्छे प्लेयर हैं। यहाँ पे देखिए रिसेंट परफॉर्मेंसेस काफ़ी बढ़िया है, बट टेस्ट क्रिकेट के हिसाब से देखें तो उतने अच्छे रिकॉर्ड नहीं है जितने अच्छे बाकी प्लेयर्स के हैं, इसलिए उनको मौका भी मिला हुआ है। सो गाइस, अब हम बात करते हैं बांग्लादेश की टीम की। तो बांग्लादेश की टीम से शदमान इस्लाम ओपन करेंगे महमूदुल हसन जॉय के साथ और नंबर तीन पे खेलेंगे नाजमुल हुसैन शांतो। लास्ट मैच में शदमान इस्लाम का फॉर्म इतना अच्छा नहीं था और ओवरऑल देखे तो कैरियर भी इतना कोई खास नहीं है, बट महमूदुल हसन जॉय ने काफ़ी इंप्रेस किया। दो मैच ही खेले टेस्ट क्रिकेट में, बट आखिरी मैच इनका बहुत अच्छा था और नाजमुल हुसैन शांतो ने भी काफ़ी बढ़िया इनिंग खेली थी। तो दोनों ही प्लेयर्स यंग प्लेयर्स हैं और दोनों ने काफ़ी बढ़िया टेस्ट क्रिकेट में परफॉर्मेंस दिया था। तो टेस्ट क्रिकेट में तो ये लोग नए हैं, तो देखना होगा आगे कैसा कैरियर इनका चलता है। दोनों टी ट्वेंटीज़ वगैरह में तो काफ़ी बढ़िया करते हैं और टेस्ट क्रिकेट में नए हैं तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस बस कम है, बाकी प्लेयर्स बहुत अच्छे हैं। नंबर चार पे खेलेंगे मोमिनुल हक, जिनके पास एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है। और अगर हम बात करें मोमिनुल हक की तो आखिरी मैच में देखिए इन्होंने बॉलिंग भी कराई थी जिसमें दो विकेट भी इन्होंने लिए थे। साथ ही साथ बैटिंग तो बहुत अच्छी कर ही लेते हैं। देख सकते हैं अभी रिसेंट परफॉर्मेंस तो उतना अच्छा आपको शायद ना देखने को मिले, बट एक्सपीरियंस बहुत है और कई बार स्कोरिंग इनकी बड़ी चली जाती है। लास्ट मैच में भी काफ़ी बॉल्स इन्होंने फेस करी थी, और एक मैच में 88 रन बनाए, दूसरे एक इनिंग में 88 रन बनाए, दूसरे में नॉट आउट भी गए थे। तो ये आपके लिए वाइस कप्तानी कप्तानी के अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं टेस्ट क्रिकेट में। इसके बाद मुशफ़िकर रहीम आ रहे हैं, इनका फॉर्म अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक फॉर्म है, बहुत बेकार फॉर्म नहीं है। अपोजिशन टीम के खिलाफ इवन एक बार डेढ़ सौ भी लगाया हुआ था इन्होंने, तो इन, इनको आप जरूर टीम में पिक करिएगा। पिछले मैच में नहीं चले, इसका मतलब ये नहीं आप इनको ड्रॉप कर देंगे, बहुत शानदार प्लेयर है और आपकी टीम में होने चाहिए। इसके बाद लिटन दास, यासिर अली आते हैं। लिटन दास भी टेस्ट क्रिकेट में काफ़ी अच्छा कर सकते करते हैं, देख सकते हैं रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी बढ़िया रही है और रिसेंट टाइम में देखेंगे बहुत टाइम इनके स्कोर्स अस्सी नब्बे तक चले जाते हैं, इवन शतक भी रिसेंटली लगाया है, 95 भी लगाया हुआ है, तो टेस्ट क्रिकेट में इनसे काफ़ी उम्मीदें होती हैं, तो लिटन दास को भी आपको टीम में लेना चाहिए। फिर आते हैं यासिर अली, तैंतीस का बैटिंग एवरेज है, दो ही टेस्ट क्रिकेट मैच खेले, कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है, छोड़ सकते हैं। मेहदी हसन मिराज को आपको टीम में लेना चाहिए, ये अच्छा खासा बैटिंग बैकअप टीम को देते हैं, साथ ही साथ बॉलिंग भी काफ़ी बढ़िया करते हैं। हालांकि देखिए जो ऑफ ब्रेक बॉलर्स हैं वो इस वेन्यू पे इतना चलते नहीं है, बट फिर भी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपको, अगर बांग्लादेश की तरफ से कुछ चुनिंदा प्लेयर्स को लेना है तो ये आपकी टीम में होने चाहिए। फिर बारी आती है तस्किन अहमद की। लास्ट मैच में टोटल तीन विकेटें निकाली, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड इतना अच्छा होल्ड नहीं करते, थोड़े से प्लेयर बैटल है इनके, बट फिर भी इंपॉर्टेंट नहीं होंगे। शरीफुल इस्लाम काफ़ी बढ़िया बॉलर हैं, आखिरी मैच में तीन विकेटें टोटल दोनों इनिंग्स में निकाली और अपोजिशन टीम के खिलाफ भी वही इनका आखिरी रिकॉर्ड है। इसके बाद इबादत हुसैन ने लास्ट मैच में छह विकेटें निकाली, राइट आर्म मीडियम बॉलर हैं ये, पंद्रह इनिंग में अठारह विकेटें हैं, कैरियर स्टैट थोड़ा सा एवरेज है, लास्ट मैच में बहुत अच्छा खेल गए बट फिर भी इंपॉर्टेंस कम ही रहेगी। बेंच में इनके पास नूरुल हसन है, नईम शेख है, फजल महमूद है, खालिद अहमद है, सबके स्टैट लिखे, अगर इनमें से कोई खेलता है तो देख लीजिएगा। टॉप पिक्स की बात करें तो विकेट कीपिंग डिपार्टमेंट में आपके पास लिटन दास हैं, टॉम लेथम है, मुशफ़िकर रहीम है, बट इसमें टॉम लेथम को आपको मेरे हिसाब से बैक करना चाहिए क्योंकि टॉम लेथम जो है न्यूजीलैंड के जो विकेट कीपर हैं ये ओपन करते हैं और इनके रिकॉर्ड्स ओवरऑल बहुत अच्छे हैं। एक दो मैच इनके टेस्ट क्रिकेट रिसेंटली खराब जरूर गए हैं बट फिर भी इनको बैक करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। और लिटन दास के फॉर्म भी काफ़ी बढ़िया चल रहा है तो इनको ट्राई किया जा सकता है। थोड़ा सा बस इशू ये रहता है कि लिटन दास थोड़ा सा नीचे बैट करने आते हैं। ऑलराउंडर्स में हम बात करें तो मिशेल के खेलने के चांसेस नहीं है, मेहंदी हसन अपनी टीम के लिए बहुत अच्छा करते हैं और रचिन रविंद्रा इंपॉर्टेंट नहीं होंगे। बॉलर्स में अगर हम बात करें, कुछ बॉलर्स पर डिस्कशन करें तो Kyle Jamieson, Tim Southee, Taskin Ahmed. Taskin Ahmed जो है देखिए इनका प्लेयर बैटल बहुत चलता है, इसलिए थोड़ा सा आप इन पर नजर डाल लीजिएगा। मैंने ऊपर आपको प्लेयर बैटल बताया हुआ है, उसको अगर देख लेंगे तो आपकी टीम बेटर बन सकती है। टिम साउदी का रिकॉर्ड भी अच्छा है बट सबसे अच्छा रिकॉर्ड अगर आप पूछें इस वेन्यू पे किसका है तो वो काइल जेमिसन का है। मैंने आपको बताया था चार मैच में, चार इनिंग्स में आठ विकेट इनके नाम पे, आठ नहीं शायद आठ नहीं सोलह विकेट इनके नाम पे। एक बार फिर से हम देख लेते हैं, उसमें कुछ बात नहीं है। सो ये अगर हम देख लेंगे तो हमारी टीम बहुत अच्छी बन जाएगी। देखिए ये बॉलिंग बॉलर्स के बारे में आपको बताया था, काइल जेमिसन चार इनिंग में सोलह विकेट इनके नाम पे हैं, यानी पर मैच पकड़ लें तो तकरीबन ये आठ विकेटें लेके जा सकते हैं। इस वेन्यू पे इन्होंने ऐसा कर रखा है। वैगनर का स्टैट थोड़ा सा एवरेज है, साउदी का भी ठीक है, बोल्ट का बहुत अच्छा है। तो जेमिसन बोल्ट हो गए, ये सबसे प्रायोरिटी पिक आपके लिए होंगे बॉलिंग डिपार्टमेंट से। थोड़ा सा इन पर आप ध्यान रखेंगे तो ज़्यादा बेटर टीम बना पाएंगे। तो ये हो गई बात। यहाँ पे देख लीजिए, इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए प्लेयर बैटल का। यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा प्लेयर बैटल्स मिलेंगी और जिसमें तस्किन अहमद तो टॉम लेथम की मिलेगी। मैं आपको बोला था तस्किन अहमद के बारे में, थोड़ा सा इन पर फोकस कर लीजिएगा, इनकी बहुत सारी प्लेयर बैटल है यहाँ पे, इसलिए बस थोड़ा सा इनके बारे में बोल रहा था। और बाकी तो आपको न्यूजीलैंड के वो चारों बॉलर लेनी है, मैं अभी आपको टीम बना के दिखाऊंगा। ये है ये हमने स्टैट्स की बात कर ली है और ये स्क्वाड्स हैं, ठीक है, ये दोनों टीमों के स्क्वाड्स हैं, लंबे चौड़े स्क्वाड हैं, बट खेलने के चांसेस वही है जो फर्स्ट मैच में खेले प्लेयर्स मैक्सिमम वही खेलेंगे। सो गाइस बात करते हैं हम जल्दी से Vision11 Dream11 team की, फिर वीडियो का एंड करेंगे। सो गाइज हमने देख ली स्टैट सारे पूरे देख लिए, अब टीम हम बनाएंगे न्यूजीलैंड वर्सेस बांग्लादेश की Vision11 पे। Vision11 पे जिन लोगों को रजिस्टर नहीं करा Refer Code FX लगा के रजिस्टर कर लीजिएगा। जैसे आप Refer Code FX लगा के रजिस्टर करेंगे आपको तीन सौ रुपये का बोनस आपके Vision11 अकाउंट में मिल जाएगा। साथ ही साथ जब आप यहाँ पे तीन सौ निन्यानवे से चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे का डिपॉजिट मारेंगे तो आपको सौ परसेंट बोनस भी मिलेगा, वो पहले डिपॉजिट पे है। तो जो भी यूज़र यहाँ पे आता है Refer Code FX लगाता है उसको तीन सौ रुपये का बोनस तो मिल ही जाएगा। साथ ही साथ जब वो फर्स्ट डिपॉजिट करेगा तो उसको उतना कैश बोनस भी मिल जाएगा। आपको ये ऑफर मिल जाएगा, जैसे आप डिपॉजिट करेंगे वो कूपन भी बाज, बाज, बाजू में होता है तो आप समझ जाएंगे कितना आपको क्या डिपॉजिट करना है। मैंने आपको बता दिया थ्री नाइन नाइन से फोर ट्रिपल नाइन का ये डिपॉजिट पे ऑफर चल रहा है। अब बात करते हैं टीम की, क्या टीम बनेगी Vision11 पे। सो गाइस अभी फिलहाल मेरी ये टीम बन रही है जिसमें मैंने बांग्लादेश के थोड़े से कम प्लेयर्स लिए हैं, बट उसमें भी क्वालिटी प्लेयर्स के साथ गया हूँ। लिटन दास काफ़ी बढ़िया करते हैं, रहीम को बैक कर रहा हूँ, यहाँ पे मेहदी हसन को मैंने टीम में पिक करा है, मोनिमुल हक को लिया है। तो ये टोटल चार प्लेयर मैंने लिए, पाँच नहीं चार ही प्लेयर लिए हैं, क्योंकि मुझे बांग्लादेश पर उतना भरोसा है नहीं और क्राइस्टचर्च में वैसे भी मुझे उम्मीद जो है वो न्यूजीलैंड पेसर्स से ज़्यादा है, तो हो सकता है जल्दी विकेट वगैरह गिरे बांग्लादेश के और इसका पूरा बेनिफिट जो है वो हो सकता है बॉलर्स को न्यूजीलैंड के। न्यूजीलैंड के चारों पेसर मेरे टीम में हिस्सा, मेरी टीम का हिस्सा रहेंगे, जिसमें सबसे बेहतरीन वेन्यू रिकॉर्ड जो है वो काइल जेमिसन, ट्रेंट बोल्ट के। आप चाहें तो इन दोनों को भी कप्तान वाइस कप्तान बना सकते हैं, ये भी एक बहुत अच्छा डिसीजन हो सकता है। बैटिंग सेक्शन में बात करें तो कॉनवे, Will Young और मुशफिकर रहीम मेरी टीम में और टॉम लेथम को भी मैं बैक कर रहा हूँ। पिछले मैच में दोनों इनिंग्स में फ्लॉप रहे, बट बड़े प्लेयर हैं, किसी भी दिन चल सकते हैं। आपके पास देखिए एक और बहुत बेहतरीन ऑप्शन है रॉस टेलर का, जिनका आखिरी मुकाबला है, हो सकता है इस मैच में कुछ बड़ा कर जाएं, बट उनका फॉर्म अभी उतना अच्छा नहीं चल रहा। मैक्स टू मैक्स भी अगर आप देखें तो एवरेज निकालें तो दोनों इनिंग्स में मिला के सत्तर अस्सी के आसपास स्कोरिंग कर पाते हैं, वो भी बहुत अच्छा है, डिसेंट डिसेंट स्कोर होता है अस्सी का दोनों इनिंग्स में मिला के, सो उनको भी ट्राई किया जा सकता है। बट मेरी अभी फिलहाल के लिए ये टीम बन रही है, मैं इसके साथ जाना चाहूँगा और इसमें कोई अपडेट होगा तो फिर टेलीग्राम तो है ही, वहाँ पर सारी अपडेट्स आपको मिल ही जाती हैं, चाहे बिग बैश लीग के मैचेस हों, चाहे कोई भी सीरीज हो, क्रिकेट से रिलेटेड सारे मैचेस की अपडेट आपको वहाँ पर मिलती रहती है। सो गाइस वीडियो अब मैं खत्म करूंगा। यही सेम टीम आप Dream11 पे भी लगा सकते हैं, मैं आपको एक बार दिखा दूं Dream11 की टीम। सो गाइस देख सकते हैं सेम टीम के साथ मैं Dream11 पे भी गया हूं जो मैंने आपको Vision11 पे दी थी, बट कोशिश कीजिए अपना इन्वेस्टमेंट Vision11 पे रखें, क्योंकि Vision11 पे एंट्री फी काफ़ी ज़्यादा कम है और जो लोग Refer Code FX लगा के आते हैं उनको तीन सौ रुपये का बोनस तो डायरेक्ट मिल जाता है। साथ ही साथ जो लोग फर्स्ट डिपॉजिट पे तीन सौ निन्यानवे से ऊपर डिपॉजिट करते हैं उनको सौ परसेंट का कैश बोनस भी Vision11 देती है। तो Vision11 पे जल्दी से रजिस्टर कर लीजिए, वहीं पर इन्वेस्ट करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ये मेरी अभी फाइनल टीम है, इसमें कोई अपडेट होगा टेलीग्राम चैनल पे बताऊंगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी सबसे ऊपर मैंने अपना लिंक का लिंक को जो है उसको पोस्ट करके पिन कर दिया है, तो सबसे ऊपर वाला जो कमेंट है ना उस पर आपको लिंक मिलेगा टेलीग्राम चैनल का, उस पर क्लिक करो और ज्वाइन कर लो। वीडियो करते खत्म। पसंद आए वीडियो, स्टैट्स पसंद आए तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपको पता है ये वीडियो देखने के बाद और कुछ आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली। साथ ही साथ इस चैनल से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे क्लिक कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।